तो चलिए गाइस, आज के इस वीडियो में English grammar से रिलेटेड एक टेस्ट ले लेते हैं। आपके स्क्रीन पर दो sentences डिस्प्ले कराए जाएंगे, उनमें से जो भी सेंटेंस सही होगा सोचने के लिए आपको 10 सेकंड दिए जाएंगे। 10 सेकंड के बाद करेक्ट ऑप्शन आपको बताया जाएगा पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ कि ये जो सेंटेंस सही है, क्यों सही है, इसमें क्या सही है। और लास्ट में मुझे ये ज़रूर बताइए कि आपने कितना स्कोर किया। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपके सामने दो sentences हैं। Some coffee is available here, some coffee are available here. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है? तो मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर सम कॉफ़ी एक सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन है, तो सिंगुलर के साथ हमेशा इज आता है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है the news is true, the news are true. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है? तो मैं आपको बता देता हूँ, न्यूज़ को हमेशा सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के रूप में यूज़ करते हैं, इसीलिए इसके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज़ होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है the police is chasing the thieves, the police are chasing the thieves. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है? मैं आपको बता देता हूँ, पुलिस का यूज़ हमेशा प्लूरल नाउन के रूप में होता है, तो इसी की वजह से सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में यूज़ होने पर इसके साथ हमेशा प्लूरल वर्ब का यूज़ होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है I have two pairs of shoes, I have two pair of shoes. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है? जहाँ कहीं भी न्यूमेरल एडजेक्टिव का यूज़ होता है तो हमेशा इसका यूज़ सिंगुलर में होता है, तो आप बोल सकते हैं हमेशा इसके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज़ होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। Next question is my hair is black, my hair are black. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है?
हेयर का यूज़ हमेशा सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के रूप में होता है, तो हमेशा इसके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज़ होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, the rich is not honest, the rich are not honest. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है? द रिच का मतलब होता है अमीर लोग, तो इसको हमेशा प्लूरल नाउन के रूप में यूज़ करते हैं, तो इसके साथ प्लूरल वर्ब का यूज़ होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। Next question is, rice and curry are a popular dish. Rice and curry is a popular dish. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है? यहाँ पर राइस एंड करी पूरा का पूरा एक पेयर वर्ड है, इसीलिए इसे पूरे सेंटेंस में सिंगुलर सब्जेक्ट के रूप में यूज़ किया जाता है, तो इसके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज़ होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, every student should do its duty. Every student should do his duty. यहाँ पर कौन सा सेंटेंस सही है? एवरी का यूज़ हमेशा डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउंस या फिर एडजेक्टिव के रूप में होता है, तो इसके साथ जेंडर के सिंगुलर प्रोनाउंस जैसे he, him, his, himself, she, her, hers, herself, इनका यूज़ होता है। तो यहाँ पर एवरी के साथ जो सिंगुलर प्रोनाउन यूज़ किया जा रहा है, मतलब हिज का यूज़ हो रहा है, वो ऑप्शन सही है, मतलब ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, she is a woman doctor, she is a doctor. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है? ही या फिर शी के साथ कभी भी मैन या फिर वुमन का यूज़ नहीं होता है, क्योंकि जब हम बात करते हैं शी की तो इससे साफ पता चलता है कि हम किसी फीमेल के बारे में बात कर रहे हैं, या फिर जब हम बात करते हैं ही की तो इससे साफ पता चलता है कि हम किसी मेल के बारे में बात कर रहे हैं, तो मैन या फिर वुमन का यूज़ करना गलत होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, a woman doctor examines the patient, a lady doctor examines the patient. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है?
वुमन का यूज़ सेक्स को डिनोट करने के लिए होता है, मतलब ये मेल है या फिर फीमेल है, लेकिन लेडी का यूज़ सेक्स को डिनोट करने के लिए नहीं होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही है क्योंकि यहाँ पर वुमन डॉक्टर को एज अ नाउन यूज़ किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, my mathematics is poor, my mathematics are poor. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है? जब बात करते हैं हम सब्जेक्ट्स की, मतलब विषयों की, जैसे मैथमेटिक्स, फिजिक्स, पॉलिटिक्स, इकोनॉमिक्स, तो इन सभी को प्लूरल माना जाता है, तो इनके साथ हमेशा प्लूरल वर्ब का यूज़ होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, the poor are laborious, the poor is laborious. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है? अभी आपको मैंने बताया था द रिच के बारे में, यहाँ पर द पुअर का यूज़ हो रहा है, तो द रिच और द पुअर दोनों को प्लूरल नाउन के रूप में यूज़ किया जाता है। द रिच का मतलब होता है अमीर लोग, द पुअर का मतलब होता है गरीब लोग। प्लूरल नाउन का यूज़ होने की वजह से इसके साथ प्लूरल वर्ब का यूज़ होगा, तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, the news is not false, the news is are not false. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है? न्यूज़ से पहले कभी भी ए या फिर एन का यूज़ नहीं होता है क्योंकि ये सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के रूप में यूज़ किया जाता है, इसी की वजह से इसके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज़ होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, what have you cooked in dinner, what have you cooked for dinner. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है? ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर हमेशा इनके लिए फॉर का यूज़ होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, I bought a piano, I bought the piano. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है?
जब कभी भी हम बात करते हैं म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में तो इनका यूज़ हमेशा काउंटेबल नाउन के रूप में होता है, तो इनसे पहले ए या फिर एन का यूज़ होता ही है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। Next question is the books are made of paper. Books are made of paper. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है? प्लूरल नाउन से पहले कभी भी द का यूज़ नहीं होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, he could drink only two spoonfuls of tea. He could drink only two spoonful of tea. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है? टू स्पूनफुल्स प्लूरल नाउन के रूप में यूज़ किया जाता है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, I learnt English in school. I learnt English at school. यहाँ पर कौन सा सेंटेंस सही है? तो जब बात आती है स्कूल की, तो जगह को दर्शाने के रूप में एट का यूज़ होता है, तो स्कूल के साथ एट का यूज़ होगा यहाँ पर। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। आपने कितना स्कोर किया मुझे ज़रूर बताएं, और मुझे ये भी बताएं कि क्या मुझे इस टाइप की वीडियोस को कंटिन्यू करके रखना चाहिए या नहीं।